हाई फ्रेंग्स मैं मीना मेरी कीचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे बनाना बॉल सभी को पसंद आने वाली रेस्पी है खास कर बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाली रेस्पी है आप बनाईए और बच्चों के टिफिन में दीजिए अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भुले बनाना बॉल बनाने की सामगरी है तीन बनाना या केला आधा कप नारियल का बुरादा एक चवथाई चम्मच बेकिंग सोड़ा एक चम्मच इलाइची पाउडर एक कप चीनी दो कप मैदा और तलने के लिए तेल अब हम मिक्सी में चीनी को पीसेंगे चीनी को हमने पीस लिया है और अब हम केले को काटेंगे जितना पका केला आप लेंगे उतना ही अच्छा होगा देखिए केले को हमने काट लिया है और अब हम केले को चीनी के साथ में पीस लिया है देखिए हमने केले को चीनी के साथ में पीस लिया है और बहुत ही बड़िया पेश्ट बनके तयार है और अब हम पेस्ट को एक बाउल में डालेंगे अब हम पेस्ट में मैदा डालेंगे नारियल का बुरादा डालेंगे इलाइची पाउडर डालेंगे अब हम सारी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे कि देखिए हमने सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और पानी का इस्तमाल बिल्कुल नहीं किया है अब इसमें हम डालेंगे बेकिंग सोडा मिला लेते हैं देखिए हमने बेकिंग सोडा को भी बहुत अच्छे से मिला लिया है और डो हमारा तयार है अब हम डिप फ्राई करेंगे बनाना बॉल तलने के लिए हमने कड़ाई में तेल को गरम कर लिया है और तेल का अच्छा गरम होना बहुत जरूरी है अब हम तेल को चेक करते हैं तेल हमारा गरम है या नहीं तेल बर्म हो गया है और अब हम आज को दीमी करेंगे और बनाना बॉल को तलेंगे छोटे छोटे बॉल बनाएंगे देखिए बनाना बॉल को हमने अच्छे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया है और अब हम प्लेट में निकाल लेंगे रुल लेंगे हैं इनक टो तक होगा है एंगे हैं इसी तरह से हम सारे बॉल को तल कर तैयार करेंगे बनाना बॉल बनकर तैयार है देखिए कितने सौप्ट और कितनी अच्छे बनाना बॉल बनकर तैयार है इसे आप जरूर बनाईए खाईए और कमेंट में बताईए कि मेरी रेस्पी कैसी बनी अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले चलिए मिलते हैं अगले रेस्पी के साथ धन्याँ